Good morning my dear friends, welcome back to my channel. तो देखिए फ्रेंड्स, मेरे गार्डन में, पोर्च गार्डन में कितना खूबसूरत पीस लिली का फ्लावर खिला है और इस प्लांट में जो है पहले बार फ्लावरिंग हुई है, इस वजह से ये फ्लावर जो है बिग साइज के आए हैं। तो देखिए इतने सारे मेरे पास पीस लिली के प्लांट है और सब में लगभग फ्लावरिंग हो चुकी है, एक दो प्लांट ही बचे हैं। तो आज का मेरा टॉपिक है फ्रेंड्स, ऐसे कौन-कौन से खूबसूरत पत्तियों वाले indoor plant हम अपने गार्डन में ऐड करें और जिनकी हमको ज़्यादा केयर ना करनी पड़े और बहुत ही आसानी से हमारे गार्डन में चल जाए प्लांट। तो आज मैं indoor plant पर बताऊंगी, लगभग 20 से भी ज़्यादा ऐसे indoor plant दिखाऊंगी और उनकी केयर भी बताऊंगी जो देखने में बहुत ही खूबसूरत होते हैं। तो सबसे पहला प्लांट है मेरा पीस लिली का प्लांट। देखिए ये फ्लावरिंग भी करता है और इनकी पत्तियां बाकी दिनों जो है बहुत खूबसूरत होती हैं। ये समर सीजन में बहुत अच्छी फ्लावरिंग करता है, विंटर में भी स्टार्ट हो जाती है इनकी फ्लावरिंग। तो पीस लिली के प्लांट को आप अपने गार्डन में ऐड कीजिए। इसे डिवाइड करके आप एक प्लांट से ढेरों प्लांट तैयार कर सकते हैं। बाकी साल भर इनकी पत्तियां इस तरह से बिल्कुल आपके गार्डन में ग्रीनरी लाती है और बहुत ही खूबसूरत दिखती हैं इनकी पत्तियां। तो पहला प्लांट है पीस लिली का। फ्लावर के साथ साथ आपको जो है आपके गार्डन को खूबसूरत बनाता है पीस लिली का प्लांट। तो इस प्लांट को भी आप जरूर ऐड कीजिए। पहला प्लांट है indoor plant में और इसे ब्राइट लाइट वाली जगह पर रखना है जहां पर, अ, सनलाइट डायरेक्ट ना आए, इनडायरेक्ट सनलाइट आए। तो सेकंड प्लांट है फ्रेंड्स एग्लोनिमा। एग्लोनिमा की लगभग मैंने 5 वैरायटी अपने गार्डन में इसी साल ऐड की है। ये लिपस्टिक एग्लोनिमा है और एग्लोनिमा को भी आप डिवाइड करके कटिंग से प्लांट तैयार कर सकते हैं। इसे भी आपको इनडायरेक्ट सनलाइट में रखना है। इसे आप bedroom में, हॉल में, पोर्च में ऐसे जगह पर प्लेस कर सकते हैं जहां पर अच्छी ब्राइट लाइट आती हो, इनडायरेक्ट सनलाइट आती हो। और देखिए पत्तियों का वेरीगेटेड पत्तियां कितनी खूबसूरत होती हैं एग्लोनिमा की पत्तियां, मुझे तो बहुत ही अच्छी लगी और आप लोग भी जरूर इसे ऐड कीजिए। थोड़े से कॉस्टली होते हैं, 200 से लेके लगभग साढ़े तीन सौ, चार सौ तक मिलते हैं, अलग-अलग नर्सरी में अलग-अलग प्राइस है। कॉस्टली के साथ साथ ये बहुत ही खूबसूरत होते हैं। तो ऐसे खूबसूरत पत्तियों वाले प्लांट किसे नहीं चाहिए, खासतौर पर जो गार्डनर्स होते हैं वो तो इसी तरह के प्लांट ढूंढते हैं। तो देखिए इसमें फ्लावर्स जैसे कुछ आ भी रहे हैं, लगता है फ्लावर है, इन्हें कट करके मैं हटा दूंगी। तो पत्तियां कितनी खूबसूरत होती है एग्लोनिमा की। ये वाली देखिए बिल्कुल डिफेनबेकिया की जो पत्ती होती है उसी की तरह है और बहुत ही खूबसूरत है। और एक ये वाला प्लांट है, ये बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है मुझे ये वाले। इनकी पत्तियां देखिए लंबी लंबी होती हैं और बहुत ही खूबसूरत होती है। तो इसे भी आप पोर्च में रख सकते हैं। इनडायरेक्ट सनलाइट, बहुत ब्राइट लाइट आती है, ऐसे जगह पर बहुत अच्छे से चलते हैं। जितने भी indoor plant है उनको आपको पर डे पानी नहीं देना है, लगभग आपको एक हफ्ते में एक बार ही पानी देना है। और देख लेना है कि गमले की मिट्टी सूख गई है तो आप 4 दिन 5 दिन में भी पानी दे सकते हैं।
अगला प्लांट है फ्रेंड्स, तीसरा प्लांट है ड्रेसिना और ड्रेसिना में आपको बहुत सारे वैरायटी मिल जाएँगे। मैंने अपने गार्डन में सात प्लांट इस बार ऐड किए हैं, जिसमें सबसे खूबसूरत पत्ती वाला प्लांट ये वाला है। देखिए कितनी खूबसूरत और कितनी रंगीन है इसकी पत्तियाँ। देखने को में जब आँखों को बहुत ही सुकून मिलता है इसको जब आप देखोगे तो तो बहुत ही प्यारा, बहुत ही खूबसूरत है। एक ये भी है, देखिए, लगभग सात प्लांट मैंने ऐड किए हैं और ये देखिए इनकी पत्तियों के किनारे किनारे ग्रीन सा इस तरह से डबल शेडेड में है, जो देखने में बहुत ही खूबसूरत होती है। तो ड्रेसिना की बहुत सारी वैरायटी आती है। ये भी प्लांट जो है ज़्यादा महँगे नहीं होते हैं, फिफ्टी से हंड्रेड रुपीज़ के बीच में आपको एक प्लांट मिल जाएगा नर्सरी में। और आज फ्रेंड्स मैं जितने भी मैं प्लांट दिखाऊँगी वो सारे प्लांट अभी नर्सरी में अवेलेबल है, आप ला सकते हैं और बहुत आसानी से ग्रो कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होती है। खासतौर पे हमारे यहाँ छत्तीसगढ़ में मौसम तो बिल्कुल बारिश जैसा हो गया है, तो जल्दी से नर्सरी जाइए और ये सारे प्लांट यदि आपको मिलते हैं तो तुरंत परचेज कीजिए। ड्रेसिना की दो वैरायटी और है, देखिए ये तो बहुत ही सुंदर लगती है। इनकी पत्तियाँ जो है पर्पल कलर की होती है और यदि आप इसको धूप में रखते हैं, इसे आप जो है जहाँ पर एक दो घंटे की धूप आती है ऐसे जगह पर भी इस प्लांट को प्लेस कर सकते हैं, जिसमें इनकी पत्तियाँ, ये वाले प्लांट की फ्रेंड्स मेरी पत्तियाँ मैंने अपने वीडियो में दिखाया भी है कई वीडियो में। इसकी पत्तियाँ यहाँ मैंने पोर्च में रखा है तो ग्रीन दिखाई दे रही है और किनारे किनारे पिंक सा दिख रहा है, लेकिन जब मैंने इसे टेरिस पे रखा था, जब मेरे पास स्टैंड नहीं था तो मैंने सारे प्लांट जो है टेरिस पे रखे थे शेड एरिया में, तो वहाँ पर इनकी पत्तियाँ ग्रीन नहीं थी, बिल्कुल डार्क रानी कलर की हो गई थी। तो इसे भी आप ऐड कर सकते हैं। अगला रफ एंड टफ चलने वाला प्लांट है क्रोटोन, जो कटिंग से बहुत इजीली ग्रो हो जाता है। मैंने बहुत सारे प्लांट अपने गार्डन में तैयार किए हैं और इसकी भी देखिए कितनी सारी वैरायटी है। ये सेकंड है, तो और भी है, मैं आपको आगे वीडियो में दिखाऊँगी, जिसे मैंने बहुत सारे प्लांट, इंडोर प्लांट मैंने टेरिस पे भी रखा है शेड एरिया में। तो क्रोटोन को भी आप ऐड कर सकते हैं। ये देखिए स्टोन डस्ट इसको कहते हैं इस प्लांट को, और इनकी पत्तियाँ भी बहुत खूबसूरत होती है। और ये वाली देखिए फ्रेंड्स, बहुत छोटा सा पॉट में, लगभग तीन चार इंच के पॉट में मैंने लगाया है और इसे मैंने कटिंग से घर पर तैयार किया है। जो पहला प्लांट मैंने दिखाया है वो मदर प्लांट है और उसी की कटिंग लेकर मैंने इसे तैयार किया है। तो क्रोटोन को भी आप घर पर तैयार कर सकते हैं। नेक्स्ट प्लांट है अरेलिया का। अरेलिया देखिए कितना खूबसूरत होती है इनकी पत्तियाँ। इनमें बहुत सारे आपको पत्तियों के डिजाइन जो है अलग अलग आते हैं, बहुत सारे प्लांट मिल जाएँगे। मेरे पास लगभग तीन हैं अरेलिया के प्लांट और देखिए कितना बहुत छोटा प्लांट था और इसका भी प्राइस जो है ज़्यादा महँगे नहीं होते हैं, लगभग फिफ्टी से एट्टी रुपीस में आपको मिल जाएँगे। एक अरेलिया का ये भी प्लांट है और इसे मैंने पोर्च में रखा है, इस वजह से इनकी पत्तियाँ ग्रीन दिखाई दे रही है, लेकिन जब मैंने टेरिस पे रखा था और अच्छी ब्राइट लाइट इसको मिलती थी तो ये सारी पत्तियाँ जो है गोल्डन कलर की हो गई थी। तो देखने में बहुत ही खूबसूरत होती है पत्तियाँ, देखिए कितनी अच्छी हैं, इनका डिज़ाइन बहुत खूबसूरत है और देखने में भी बहुत अच्छा लगता है। तो अरेलिया की भी बहुत सारी वैरायटी आती है, उसे भी आप ऐड कर सकते हैं। अगला प्लांट है मनी प्लांट, जो एक पत्ती से भी ग्रो हो जाता है। मनी प्लांट की बहुत सारी वैरायटी आती है, मेरे पास सिर्फ एक ये वाली है और इसकी आप जो है कटिंग से इसे बहुत सारे प्लांट तैयार कर सकते हैं। मनी प्लांट तो एक पत्ती से भी ग्रो हो जाता है, इसे आप पानी में भी ग्रो कर सकते हैं और मिट्टी में भी लगा सकते हैं। अगला प्लांट है क्रिसमस ट्री, जो देखने में बहुत ही खूबसूरत होते हैं। देखिए मेरे प्लांट की पत्तियाँ कितनी सुंदर लग रही किनारे किनारे जो है गोल्डन कलर की हो गई है और बीच में ग्रीन हो गई है। तो ज़्यादा बड़ा नहीं है प्लांट और इस प्लांट को मैंने बिल्कुल लगभग पाँच से छः इंच के पॉट में लगाया है। जितना छोटा प्लांट है फ्रेंड्स, उतना बड़ा ही पॉट दीजिए। अगर क्रिसमस ट्री को आप बड़ा पॉट दे देते हैं और प्लांट यदि बड़ा हो जाता है तो इनकी पत्तियाँ बिल्कुल झुकने लग जाती है। लेकिन मेरे प्लांट की पत्ती देखिए बिल्कुल स्ट्रेट है तो ये ऐसे ही खूबसूरत दिखती हैं। झुकने पर ज़्यादा अच्छी नहीं लगती हैं। क्रिसमस ट्री भी आपको हंड्रेड से वन फिफ्टी के बीच में आपको मिल जाएँगे। नेक्स्ट प्लांट है, देखिए अरिका पाम है। अरिका पाम में आपको चाइना पाम भी मिल जाएँगे। बहुत सारे पाम की बहुत सारी वैरायटी आती है और इसे भी आप इंडोर रखें। मैंने पोर्च में रखा है, आप चाहें तो हॉल में, bedroom में, जहाँ पर अच्छी ब्राइट लाइट आती है, वहाँ पर रख सकते हैं। और जितने भी प्लांट मैं आज दिखा रही हूँ, वो सारे प्लांट इंडोर प्लांट है और आउटडोर भी रख सकते हैं कुछ प्लांट को। अरिका पाम को तो आप आउटडोर भी रख सकते हैं। सिंगोनियम की वैरायटी देखिए, मेरे पास लगभग तीन वैरायटी है और इस तरह की, और मैंने बहुत सारे डिवाइड करके बहुत सारे प्लांट तैयार किए हैं। अगला प्लांट है डेफेनबेकिया। डेफेनबेकिया की पत्ती देखिए कितनी सुंदर है। ये इसमें लगभग चार पाँच प्लांट लगे हैं और मैंने कटिंग से तैयार किया है ये वाला प्लांट। और फ्रेंड्स, मेरे पास पोर्च में ज़्यादा स्पेस नहीं है, इस वजह से बहुत सारे प्लांट मैं जो है टेरिस पे भी रखती हूँ और टेरिस पे भी बहुत अच्छे से चल रहे हैं, क्योंकि ये हार्डी प्लांट है, डेफेनबेकिया है, क्रोटोन है, इनको आप जो है डायरेक्ट सनलाइट में भी रख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होती है। जैसे पाम की वैरायटी है, पाम को भी डायरेक्ट सनलाइट में आप रख सकते हैं। तो देखिए ये वाला पाम तो मुझे बहुत खूबसूरत लगता है। इनकी पत्तियाँ बिल्कुल गोल गोल और इस तरह की कटी फटी होती हैं जो देखने में बहुत ही सुंदर लगती हैं। यदि आप इसे ज़मीन पे लगाते हैं तब तो और खूबसूरत लगती है। मैंने पॉट पे लगाया है क्योंकि मैं टेरिस गार्डनिंग करती हूँ तो सारे प्लांट मेरे गमले में लगे हुए हैं। ये फर्न है, देखिए फर्न की बहुत सारी वैरायटी आपको मिल जाएगी नर्सरी में। आगे और भी मैं दिखाऊँगी फर्न की वैरायटी। और इसे भी मैंने लाया है, लगभग सिक्सटी रुपीज़ में लाया है, ये भी इंडोर ही है। अगला प्लांट है देखिए डेफेनबेकिया। डेफेनबेकिया की दो वैरायटी है, एक ये वाली और एक पहले मैंने दिखाई है। अभी यहाँ पर और भी है एक प्लांट, उसको भी मैं दिखाऊँगी फ्रेंड्स। और क्रोटोन एक और है, देखिए यहाँ पर इस तरह के, इसे मैंने कटिंग से ग्रो किया है। तो जैसा कि मैंने आप लोग को बताया है, ये सारे प्लांट जो है क्रोटोन को तो आप डायरेक्ट सनलाइट में भी रख सकते हैं। और क्रोटोन की यहाँ लगभग पाँच छह वैरायटी है जो मैं आपको दिखा रही हूँ। ये सारे मेरे टेरिस पे रखे हुए हैं। और ये वाले प्लांट की पत्ती देखिए कितनी खूबसूरत है। तो थोड़ी तो धूप ज़रूर चाहिए सारे प्लांट को। क्रोटोन को खास तौर पे अगर क्रोटोन को कलर लाना है तो उनको थोड़ी धूप ज़रूरी होती है फ्रेंड्स। यदि आप छायादार जगह पर रखते हैं ना तो उनकी पत्तियाँ देखिए इस तरह से ग्रीन होती है। और जिसको मैं अभी दिखा रही हूँ, इनकी पत्तियाँ जब मैं लेकर आई थी तो बिल्कुल कलरफुल थी। और इसे जो यहाँ पर जो है ज़्यादा सनलाइट, इनडायरेक्ट सनलाइट मिल रहा है, सनलाइट बिल्कुल भी नहीं मिल रहा है, इस वजह से है।
और ड्रेसिना की एक वैरायटी ये है जो मुझे बहुत पसंद है। मैं और भी सोच रही हूँ कि और भी ये वाले प्लांट लगभग पाँच छः प्लांट और लेकर आऊँगी, जो देखने में मुझे बहुत अच्छी लगती है। जैसे फुलझड़ी होती है ना, उसी की तरह दिखती है। एक फर्न ये भी है, देखिए इसकी पत्तियाँ कितनी खूबसूरत है, बहुत ही सुंदर लगती है मुझे। फर्न में मुझे सबसे ज़्यादा पसंद ये वाली है और देखने में बहुत खूबसूरत गार्डन में ग्रीनरी लाता है। एक क्रोटोन की वैरायटी ये भी है, जिसकी पत्तियाँ कुछ इस तरह की डिज़ाइन की है, जो देखने में बहुत ही सुंदर लग रही हैं और इसमें भी कलर्स आते हैं। यदि मैं इसे धूप में रखूँगी तो इनके कलर्स काफ़ी खूबसूरत होते हैं। ड्रेसिना की वैरायटी में एक ये भी है, ब्लैक पत्तों वाली। इनकी पत्तियाँ बिल्कुल ब्लैक हैं, लेकिन पता नहीं क्यों कैमरे में कुछ अलग सा ही दिख रहा है। और ये वाला तो आप लोगों को मैंने कई बार दिखाया है, ये ये वाले क्रोटोन। देखिए इनकी पत्तियाँ कितनी खूबसूरत है, बहुत प्यारा है और बहुत बड़ा हो गया है मेरा प्लांट। तो इस तरह के लगभग मैंने आज आप लोग को 20 से भी ज़्यादा ऐसे प्लांट दिखाए हैं, indoor plant, और कुछ प्लांट जो है आउटडोर भी रख सकते हैं। एक ड्रेसिना की वैरायटी ये भी है। मैं पानी झड़ा रही हूँ फ्रेंड्स, क्योंकि हमारे यहाँ रात में काफ़ी ज़्यादा बारिश हुई है। हमारे यहाँ तो लग ही नहीं रहा है कि गर्मी है, गर्मी का सीजन है। अगला प्लांट है देखिए song of India. Song of India को भी आप जो है ला सकते हैं, इंडोर भी रख सकते हैं, आउटडोर भी रख सकते हैं। बहुत ही प्यारा, बहुत ही खूबसूरत पत्तियों वाला प्लांट है। कटिंग से बहुत ईजिली ग्रो हो जाता है। ये प्लांट क्या है, इसका नाम यदि प्लीज़ किसी को पता हो तो मुझे ज़रूर बताइए। ये लकी बेम्बू की तरह ही है, लेकिन इनकी पत्तियां जो है दो वैरायटी है मेरे पास। ये वाले की तो गोल्डन कलर रहती है और एक और प्लांट है उस अभी छोटा है, उसकी पत्ती बिल्कुल ग्रीन है, लेकिन इसका नाम क्या है मुझे नहीं पता, तो बताइएगा ज़रूर कमेंट बॉक्स में। अगला प्लांट है रबड़ प्लांट। तो रबड़ प्लांट ये वाला मैंने कटिंग से तैयार किया है प्लांट, और जो पहले मैंने दिखाया ये वाला, ये मदर प्लांट है। इसी की कटिंग लेकर मैंने दो से तीन प्लांट तैयार किए हैं जो आसानी से कटिंग से लग जाते हैं रबड़ प्लांट। इसे भी आप इंडोर रख सकते हैं, आउटडोर भी रख सकते हैं, दोनों जगह बहुत अच्छे से चलता है। लगभग हंड्रेड रुपीज़ से वन फिफ्टी रुपीज़ के बीच आपको मिल जाएंगे। ये क्रोटोन मैंने जो पहले दिखाया है उसी की मैंने कटिंग लगाई है और देखिए छोटा सा डिब्बे में लगा हुआ है, किचन वेस्ट डिब्बे में, और ग्रो हो गया है। अगला प्लांट है बहुत खूबसूरत दिखने वाला और बहुत ही अच्छा डिजाइन <laughs> कहने वाला, ये है अम्ब्रेला प्लांट और बहुत ही सुंदर है, बहुत ही अच्छा अम्ब्रेला का शेप ले लेता है फ्रेंड्स। ऑटोमेटिक ये अम्ब्रेला जैसे बन जाता है और देखने में बहुत ही सुंदर रहता है। तो इतने सारे indoor plant मैंने आज बताए हैं, तो आशा करती हूँ अभी नर्सरी आप विजिट कीजिए और इनमें से जो भी प्लांट आपको मिलते हैं ज़रूर परचेज कीजिए। बहुत ही खूबसूरत होते हैं ये सारे प्लांट। तो आज की वीडियो अगर आपको अच्छी लगी तो मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा फ्रेंड्स। और इतनी मेहनत से मैं वीडियो बनाती हूँ तो सब्सक्राइब करना।